आज हम बनाने वाले हैं केक इसके लिए चाहिए ये देखिए ये कप से दो कप मैदा लिया है एक कप शक्कर ये वन फॉर्थ ऑईल है संफ्लोवर डिफाइंड ऑईल है ये आदा स्पून खाने का सोडा ये वन टेबल स्पून बेकिंग पॉडर दे टू एक्वेग्स वेनिल अब इसे हम मिक्स कर लेंगे एक मिक्सी का जार लेंगे थोड़ा नमत अब इसके अंदर हम एक्साइड करेंगे अबसख ठाल नम थाण ये एक्साइड जाद सिर्वेग्स September 21 अब हम इसे भी पीस लेगे अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे वनीला एसेंस वन टेबल स्पून यह दालने से 21 मिल अवैड हो जाएगी रहनले की स्मेल नहीं आती इसके अदर अलहमने इल्ला देखिए हमने यह सब मिक्स कर लिया है मिक्सर में अब हम आट करने वाले हैं और से भी मिक्सी में फिरा लीजिए इस अब मिक्स करना बहुत जरूरी है अब हम इसके अंदर देखिए मिक्सेर पूरा इसके अंदर निकालिया है अब इसके अंदर एड करेंगे हम दो कप आटा चनी लिके चान लीजिए एक चुटकी नमक आफ टेबल स्पून सोडा है खाने का वन टेबल स्पून बेकिंग सोडा इसमें दाल करी चानिया आटे में अच्छी तरह मिक्स हो जाता है इसके बाद इसे सब मिलाकर चान लीजिए अबिसे अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए इतना ही घट रख लीजिए आप भी देख रहे हैं इसका बराबर रहे पास केक तीन नहीं है इसलिए हमने यह बुगना यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर दाला है हमने ओई इसे चारो तरफ से सब अच्छी तरह लगा लीजिए अलहमदिल्ला रेखे हमारा बैट यह आटा सब रेडी हो गया है अब इसके अंदर हम आट करेंगे हमने इसमें डाल दिया है देखिए इसे एक दो तीन पार ऐसा एक कर दीजिए इसके अंदर एड बबल्स रहते अब हम इसे चुले पर रख देंगे अब इसके अंदर रख देंगे अब इसे ढुकन ढप दीजिए 30 मिनेट के लिए छोड दीजिए 15 मिनेट बड़ी आंच पर रख दीजिए 15 मिनेट कम मीडियम पर चाहिए अब रिदी होने वाला है अभी रेडी नए हो गया है यह तो पकरा है देखिए अभी फ़्लफी दिख रहा है अलहं न भी चल्व गया है देखिए मासाला लाइ एक इपना फ्लफी है देखिए यह हमने फास्ट टैम मनाया है केक माशाला हिए इससे भी अच्छा बहुत बहुत बनाईगे बहुत अट अच्छा मतेशवार तो झाल झाल